हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल वाइसर पर। तो आज हम देखने के लिए जा रहे हैं एक बार फिर से कक्षा दसवीं का मैथ है हमारे पास और इसमें हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह और एक्सरसाइज क्या हमारा एक्सरसाइज है पाँच दशमलव तीन, यानी कि ए बी से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर होने वाला है। ठीक है, इससे पहले इस एक्सरसाइज के और इससे पहले जितने भी एक्सरसाइज है उसका सॉल्यूशन आपको प्लेलिस्ट में आप जाकर के एक्सरसाइज वाइज यानी हर एक्सरसाइज का जो वीडियो है वो आपको अलग अलग एक प्लेलिस्ट में आपको मिलने वाला है, तो वहाँ पर जाकर के आप चेक कर सकते हो। यहाँ हमको देखना है पंद्रह और उससे आगे के क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। पहला क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन थोड़ा लंबा है, हो सकता है देख करके ना थोड़ी सी घबराहट हो, लेकिन यहाँ अगर आए हो तो घबराने की जरूरत नहीं है। ईजिली हम क्वेश्चन को देखेंगे और करने की कोशिश करेंगे किस तरीके से आसानी से समझते हुए इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। आओ जरा हम बात करते हैं। सबसे पहले तो हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ये हमको समझना पड़ेगा कि क्वेश्चन कह क्या रहा है और किस तरीके से इसको सॉल्व कर रहा है। क्वेश्चन को पढ़े, चलो जी। निर्माण कार्य करने से संबंधित किसी ठेके में एक निश्चित तिथि के बाद कार्य को विलंब से पूरा करने के लिए जुर्माना लगाने का प्रावधान है। मतलब निर्माण कार्य क्या मतलब है, घर मकान बनाने का काम है और मान लो कोई काम को जो है ना, कोई काम को दस दिन में खत्म करना है। अब यहाँ पर मान लो दस दिन में काम खत्म करना था, लेकिन दस दिन से काम यदि ग्यारहवें दिन में जाएगा तो कुछ ना कुछ जुर्माना यहाँ पर देना पड़ेगा। ये क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, अब क्या रहा है, पहले दिन के लिए दो सौ रुपया। अब जैसे दस दिन के लिए, दस दिन में काम खत्म करना था ठेकेदार को, दस दिन से ग्यारहवें दिन में जाएगा तो इसका पेनल्टी यानी जुर्माना जो है वो दो सौ रुपया लग जाएगा। दस दिन से ग्यारह दिन में कितना लग जाएगा, दो सौ से दूसरे दिन के लिए दो सौ पचास, और इसके बाद जो जुर्माना लगेगा दूसरे दिन का वो निकलेगा दो सौ पचास, फिर इसी तरीके से हो जाएगा जुर्माना तीन सौ, फिर इसी तरीके से हो जाएगा जुर्माना तीन सौ पचास। तो इस तरीके से जुर्माना लगता हुआ चला जा रहा है। प्रत्येक उत्तरोत्तर दिन जुर्माना अपने ठीक पहले दिन के जुर्माने से पचास रुपया अधिक है। एक ठेकेदार को जुर्माना देने के रूप में कितनी राशि अदा करनी पड़ेगी यदि वह इस कार्य को तीस दिन विलंब से पूरा करना है। अब यहाँ पर देखो बात क्या है कि तीस दिन विलंब से भुगतान कर रहा है ठेकेदार, तो जुर्माना कितना देना पड़ेगा। ये बात समझ में आ गया। मान लो दस दिन में काम खत्म करना था, ग्यारहवें दिन में जाएगा तो पहले दिन का जो जुर्माना लगेगा वो लगेगा दो सौ, फिर एक दिन और विलंब किया यानी बारहवें दिन उसको लग जाएगा दो सौ पचास, फिर उसको इसके अगले दिन का जुर्माना हो जाएगा तीन सौ, फिर उसके अगले दिन का जुर्माना हो जाएगा तीन सौ पचास। तो ये देखने से क्या पता चल रहा है, ये जो जुर्माना लग रहा है ना, ये एक एपी का फॉर्म धारण कर लिया, यानी यह एक एपी बन रहा है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे और कुल कितना जुर्माना लग रहा है यदि तीस दिन तक कोई ठेकेदार यहाँ पर काम नहीं कर पाता है या तीस दिन वो विलंब से काम समाप्त करता है, ये हमको जानना है। तो आओ जरा आप क्वेश्चन के बारे में बात कर ले, ये तो था समझने वाली बात। अब चलेंगे सॉल्यूशन की ओर। चलो क्या कह रहा है, ठेकेदार द्वारा ठेकेदार द्वारा विलंब से काम समाप्त करने पर, काम समाप्त करने पर लगने वाला जुर्माना, लगने वाला जुर्माना क्रमशः क्रमशः पहले दिन के लिए लग रहा है इसको दो सौ रुपया, फिर लग जा रहा है दो सौ पचास रुपया, फिर लग रहा है इसको तीन सौ रुपया, फिर लग रहा है इसको तीन सौ पचास रुपया। इस तरीके से करते करते ये तीसवें दिन तक जाएगा, ठीक है। अब ये एक एपी है, गौर से देख रहे हैं कि दो पदों के बीच में जो अंतर है वो कितने का है, पचास का है। मतलब यह एक एपी प्रश्न में भी दिया गया है कि बाद वाला जुर्माना जो है पचास रुपया पहले वाले से पचास रुपया अधिक है, ये प्रश्न में भी दिया गया है। तो ये यहाँ पर क्या है, ये एक एपी है और इसका कॉमन डिफरेंस तुमको पता है कितना है, पचास है। तो एपी है तो यहाँ पर जिसमें जिसमें हम देख लेंगे ए का मान यहाँ पर है 200, डी का मान है यहाँ पर 50, ठीक है। और ये जुर्माना कब तक जाएगा, 30 दिनों तक जाएगा। तो 30 दिन का मतलब है कि एन बराबर जो है वो 30 यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। अब हमको क्या कह रहा है, 30 दिनों का जुर्माना, 30 दिनों का जुर्माना निकालना है। 30 दिनों के जुर्माना का योग क्या होगा, दिनों के जुर्माने का योग। तो इसको हम किस प्रकार लिख सकते हैं, पहला हो जाएगा 250, फिर हो जाएगा पहला 200, फिर हो जाएगा 250, फिर हो जाएगा 300, और इसी तरीके से करते करते 30 दिन तक जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं इसको क्या लिख सकते हैं, एस एन बराबर लिख सकते हैं। अगर योग निकालते हैं तो क्या निकालते हैं, एस एन बराबर एन बट्टे two, two A plus N minus one और इंटू का डी, ये करते हैं। तो एस एन बराबर यहाँ से हो जाएगा, एन का मान देखो यहाँ से कितना है, एन का मान पता है हमको कितना है, तीस है, तीस बट्टे दो कर लेंगे, टू ए दो और ए का मान है दो सौ, तो यहाँ से दो सौ हमने रखा, और एन माइनस वन, अब चूंकि एन जो है तीस है तो एन माइनस वन करेंगे यहाँ से तो तीस माइनस एक हो जाएगा, और डी का मान हमारे पास कितना है, पचास है। इधर देख लेते हैं, अब यहाँ से आगे देखना है हमको, तीस यहाँ से करेंगे, पंद्रह दूनी तीस, ये कट जाएगा तो यहाँ से आ जाएगा पंद्रह, ये हो जाएगा हमारा दो सौ दूनी चार सौ प्लस ये होगा तीस में से घटाएंगे उनतीस और ये हो जाएगा पचास। आगे देखेंगे क्या होगा हमारे पास, पंद्रह और चार सौ का चार सौ प्लस यहाँ पर उनतीस और पचास है तो उनतीस और पचास को गुना करेंगे, जीरो जीरो नौ पच्चीस पैंतालीस का पाँच चार, पाँच दूनी दस चार चौदह का चार हासिल एक, जीरो पाँच चार एक, ये हो जाएगा चौदह सौ पचास। ये हो जाएगा अब हमारे पास पंद्रह और गुने चौदह सौ पचास है जिसमें चार सौ जोड़ना है, ये हो जाएगा हमारा अठारह सौ पचास। क्लियर है। आगे अठारह सौ पचास को हमको पंद्रह से गुना करना है, अठारह सौ पचास को पंद्रह से गुना करना है, अठारह सौ पचास को पंद्रह से गुना कर लेते हैं, जीरो पच्चीस पच्चीस का पाँच हासिल दो, पाँच आठ पंचे चालीस दो बयालीस का दो हासिल चार, पाँच एक पाँच और चार नौ हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो, पाँच एक है पाँच, आठ एक है आठ और एक एक है एक, जीरो पाँच पाँच दो सात, नौ आठ सत्रह का सात हासिल एक। तो ये हमारे पास जो फाइनली निकल के आ रहा है सत्ताईस हजार सात सौ पचास रुपया। यानी कहने का मतलब है कोई ठेकेदार इस काम को यदि तीस दिन विलंब से करता है तो उसको सत्ताईस सौ पचास रुपया जो है वो कुल जुर्माना देने को, देना पड़ जाएगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ठीक है, समझ में आया? बिल्कुल आना चाहिए। अगले क्वेश्चन को हम देख लेते हैं क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है, किसी स्कूल के विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षणिक प्रदर्शन के लिए सात नगद पुरस्कार देने के लिए कहा गया और ये राशि जो है कुल पुरस्कार जो है कुल राशि जो है सात सौ रुपया है। यदि प्रत्येक पुरस्कार अपने ठीक पहले पुरस्कार से बीस रुपया कम है तो प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात करें। ये तो मोटा मोटी क्वेश्चन था, एक बार में हमने पढ़ा। तो कुल मिला के इस क्वेश्चन में है क्या, ये बात कर लेते हैं। पुरस्कार की संख्या कितना है, सात, तो ये हो जाएगा पुरस्कार की संख्या जो है वो एन है, ठीक है। दूसरी बात जो है ना, यहाँ पर क्या बता रहा है कि पुरस्कार के बीच जो पहला पुरस्कार है, दूसरा पुरस्कार है, तीसरा पुरस्कार है, चौथा पुरस्कार है, उसके बीच का अंतर बीस का है। यानी पहला अगर मान लो दस है तो दूसरा तीस होगा, तीसरा पचास होगा, चौथा सत्तर होगा। तो इस तरीके से तो दो पदों के बीच का अंतर क्या होता है, कॉमन डिफरेंस होता है, डी होता है, तो डी बराबर यहाँ से हमको निकल के आ रहा है बीस, ठीक है। उसके बाद कुल राशि यहाँ पर जो पुरस्कार के रूप में बांटना है वो है सात सौ, यानी कि सारे पुरस्कार को जोड़ देंगे तो वो हो जाएगा सात सौ और ये है हमारे पास, ये हो जाएगा एस एन बराबर सात सौ, ठीक है। तो इतना हमको पता है। अब यहाँ से हमको निकालना है क्या चीज़, कि पुरस्कार का मान क्या है, ये पता करना है। तो अब जरा हम देखते हैं किस तरीके से क्वेश्चन को कर सकते हैं। ये तो यहाँ पर समझने वाली बात थी। अब यहाँ से हमको देखना है क्वेश्चन को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, हल। यहाँ पर किसी स्कूल के विद्यार्थियों को सात नगर पुरस्कार देना है। पुरस्कार की संख्या, पुरस्कार की कुल संख्या, कुल संख्या बराबर जो भी है वो हो जाएगा एन और ये है सात, ठीक है। कुल पुरस्कार, कुल पुरस्कार का योग ये हो जाएगा एस एन और ये है हमारे पास सात सौ, ठीक है। और दो पुरस्कार, दो पुरस्कार के बीच का अंतर, बीच का अंतर ये हमारे पास है डी और ये है बीस। इतना चीज़ हमको पता है। तो यहाँ से लिखेंगे, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि एस एन बराबर एन बट्टे टू, ये हो जाएगा two A plus N minus one into D. क्योंकि हमको पुरस्कार का योग निकालना है ना, तो ये फॉर्मूला हमको लगाना पड़ेगा। अब यहाँ से देख लो, एस एन का मान क्या दिया हुआ है, सात सौ दिया है, रख लेंगे, बराबर एन बट्टे टू है, तो यहाँ से देखो एन का मान क्या है, सात है, सात बट्टे दो हो जाएगा। टू ए का मान नहीं पता है, एन का मान सात है, सात माइनस एक कर लेंगे, और डी का मान तो यहाँ पर दिया हुआ है बीस है। यहाँ देखो सात सौ और गुना दो हो जाएगा, कोना कोनी गुना होगा, ये हो जाएगा सात सौ और गुना में दो और बराबर में सात यहाँ आ जाएगा, ये हाँ ये हो जाएगा सात यहाँ, टू ए प्लस सात में से एक घटाएंगे तो छः होगा, छः गुने बीस, ठीक है। यहाँ से अब, अब देखो ये सात जो है ना इस पूरे टर्म के साथ गुना में है, तो अगर सात को दूसरी तरफ यानी कि इस तरफ लेके आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। सात सौ गुने दो अब बट्टे में सात बराबर हो जाएगा टू ए प्लस छः को बीस से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ बीस, ये कटेगा एक सौ बच जाएगा। सात को यदि हम सात सौ में सात से भाग देते एक सौ होगा, एक सौ गुने दो तो ये हो जाएगा दो सौ, ये हमारे पास हो जाएगा दो सौ बराबर टू ए प्लस एक सौ बीस। इधर देख लेते हैं अब, ये हमारे पास हो जाएगा टू ए बराबर दो सौ और अब 120 को अगर उठा के इधर लाते हैं तो माइनस में हो जाएगा 120। ये हमारे पास हो जाएगा टू ए बराबर एक सौ, दो सौ में से 120 घटाएंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास 80। और इस तरीके से ए बराबर जो है वो 80 और बट्टे में दो, यानी कि ये निकल के आएगा 40, यानी कि 40। तो यहाँ से हमको क्या पता चल गया है कि पहला पुरस्कार जो है वो है चालीस रुपये का। पहला पुरस्कार कितने का है? चालीस रुपये का। तो और दो पुरस्कारों के बीच का अंतर कितना है? बीस रुपया। तो इस तरीके से पुरस्कार यदि निकालें, इस तरह पुरस्कार, पुरस्कार की रकम बोल सकते हैं या राशि बोल सकते हैं। पहला है चालीस रुपये का, दूसरा हो जाएगा साठ का, तीसरा हो जाएगा अस्सी का, चौथा हो जाएगा एक सौ का, पांचवा हो जाएगा एक सौ बीस, छठा हो जाएगा एक सौ चालीस और सातवां हो जाएगा एक सौ साठ। तो ये पुरस्कार की राशि यहाँ से हमको निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर क्या करना है, अगर हम इसको जोड़ के देखेंगे तो ये कितना निकल के आएगा, ये हमको सात सौ पुर जाएगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर सोलह। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह को किस तरीके से कर सकते हैं। आओ जरा बात कर ले क्वेश्चन नंबर सत्रह के बारे में। अब क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है, थोड़ा सा बहुत बड़ा क्वेश्चन है, देखने में लग रहा है ना, हाँ, लेकिन मुश्किल नहीं होने वाला है। इजीली क्वेश्चन को हम कर पाएंगे, पढ़ के समझते हैं, फिर आगे देखते हैं कैसे करना है। सत्रह नंबर का क्वेश्चन क्या है देखो जरा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, एक स्कूल के विद्यार्थियों ने वायु प्रदूषण कम करने के लिए स्कूल के अंदर और बाहर पेड़ लगाने के बारे में सोचा। काफी बढ़िया काम है पेड़ लगाने का, लगाना चाहिए। तो यहाँ पर स्कूल का एक विद्यार्थी है जो विचार करता है कि क्यों नहीं पेड़ लगाया जाए। कहाँ पर? स्कूल के कंपाउंड के अंदर में और स्कूल के कंपाउंड के बाहर में। तुम लोग भी लगाना है, प्रदूषण से निजात मिलेगी, क्यों प्रदूषण आजकल ज़्यादा हो रहा है। यह निर्णय लिया गया कि प्रत्येक कक्षा का प्रत्येक अनुभाग अपनी कक्षा की संख्या के बराबर पेड़ लगाएगा। अब यहाँ पर बात समझने वाला है, विद्यार्थियों ने डिसाइड किया किसी स्कूल में देखो ना ही एक कक्षा होगा और ना ही एक सेक्शन होगा। सेक्शन का मतलब अनुभाग, ठीक है। तो एक स्कूल में हो सकता है एक, दो, तीन, चार, पांच सेक्शन हो। तो अभी जिस स्कूल की बात किया जा रहा है उस स्कूल में कुल मिला के तीन सेक्शन है। कितने? तीन सेक्शन है, या हम बोल सकते हैं हिंदी ही लिख ले, तीन अनुभाग है। कुल जो है तीन अनुभाग है।
और नियम यह बनाया गया स्कूल के विद्यार्थियों के द्वारा कि बाबू जो है ना, अगर कक्षा कोई एक से आता है ना तो हर अनुभाग से एक एक पेड़ लगाएगा, हर अनुभाग से एक एक पेड़ लगाएगा, यानी कक्षा एक से आने के बाद कुल पेड़ जो लगेगा वो लगेगा तीन, यानी सेक्शन एक का एगो पेड़, सेक्शन मान लो बी है तो बी का एक पेड़ और सेक्शन सी है तो सी का एक पेड़ लगेगा। इसी तरह कोई कक्षा अगर दो का है, तीन सेक्शन है, तो सेक्शन ए से दो पेड़, सेक्शन दो से दो पेड़ और सेक्शन तीन से तीन पेड़, तो ये दो पेड़, तो यहाँ से कुल पेड़ जो हो जाता है वो छः लग जाएगा। कक्षा तीन से कोई स्टूडेंट है तो उसको सेक्शन ए से तीन पेड़ लगाना है, सेक्शन बी से फिर तीन पेड़ लगाना है, सेक्शन सी से फिर तीन पेड़ लगाना है, ये हो जाएगा कुल पेड़ नौ। इस तरीके से करते करते कुल पेड़ जो है वो बारह कक्षा है, तो यहाँ पर इस तरीके से करते करते हमको जाना है और कुल पेड़ लगाना है। अगर इसको हम देखें पेड़ कक्षा एक, दो और तीन या चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह के विद्यार्थियों को देखेंगे तो जो उनके द्वारा जो पेड़ लगाया जा रहा है वह एक एपी का फॉर्म ले रहा है। किसका फॉर्म ले रहा है? एपी का फॉर्म ले रहा है, है ना। यहाँ तक समझ में आ गया, एपी का फॉर्म ले रहा है। तो यहाँ पर सवाल ये उठता है कि कक्षा बारह यानी एक से लेकर के बारह तक के जो विद्यार्थी है कुल कितने पेड़ लगाएंगे। अब इस एपी में यदि हम एस एन ज्ञात कर ले तो हमको हमको आसानी से पता चल जाएगा कि कुल कितने पेड़ लगने वाले हैं। तो ये तो था समझने वाली बात। अब हमको चलना है क्वेश्चन पे। चलो जी क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है हमारा। अब अपने को क्या करना है, सॉल्व करना है, इजीली कर लेंगे। चलो जी अब देखना है, पहले कुछ बात कर ले, क्या स्कूल के कक्षा एक के तीन अनुभाग तीन अनुभाग द्वारा लगाया गया पेड़, लगाया गया पेड़। ये नियम सिंपल सा है, कक्षा एक का स्टूडेंट है तो एक एक अनु एक एक पेड़ जो है सभी अनुभाग से लगेगा, तो कुल पेड़ जो है इस तरीके से हम इसको अगर देखिए अनुभाग एक, अनुभाग दो और अनुभाग तीन, तो ये कुल पेड़ हो जाएगा तीन। इसी तरीके से स्कूल के, अब ये लिख लेना, ये छोड़ रहे हैं हम, स्कूल के कक्षा दो के तीन अनुभाग द्वारा लगाया गया पेड़, तो ये हो जाएगा दो प्लस दो प्लस दो, छः पेड़ हो जाएगा। इसी तरीके से देखेंगे स्कूल के कक्षा तीन अनुभाग द्वारा लगाया गया पेड़, हर अनुभाग से लगेगा तीन प्लस तीन प्लस तीन पेड़ लगेगा, ये नौ हो जाएगा। तो इस तरीके से अब यहाँ पर लिखना है, इस तरह से कक्षा एक से बारह तक के छात्र द्वारा लगाए गए लगाए गए पेड़ों की संख्या, पेड़ों की संख्या एपी बनाते हैं बनाते हैं। अब ये एपी कौन सा है? तीन छः नौ बारह इस तरीके से, जो तीन छः नौ बारह इस तरीके से करते हुए है। ठीक है, इस एपी में, इस एपी में ए का मान देखेंगे कितना है, ए का मान है तीन, डी का मान भी है तीन, क्योंकि दो पदों के बीच में अंतर कितना है, तीन का है। ठीक है, और यहाँ से एक बात यहाँ पर देखना है हमको, हमको निकालना है एस ट्वेल्व। क्या निकालना है? एस ट्वेल्व यानी बारह तक के विद्यार्थियों कितने पेड़ लगाते हैं ये ज्ञात करना है। और एन बराबर देखेंगे यहाँ से हमको बारह, बारह दिया हुआ है, कक्षा एक से बारह है तो बारह, एन बराबर क्या हो जाएगा बारह। चलो जी नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो यहाँ पर एक बार फिर से हमको लिखना पड़ेगा इधर, ए बराबर है तीन, डी बराबर है हमारे पास तीन, एन बराबर है बारह और हमको निकालना है एस थर्टीन। तो यहाँ से लिख लेंगे एस ट्वेल्व, एस एन बराबर हो जाता है एन बट्टे two, two A plus N minus one into D, और एस ट्वेल्व बराबर कर ले तो क्या होगा, बारह बट्टे में एन के जगह पर दो, बारह आ जाएगा। टू ए का मान है तीन तो रख देना है, एन का मान यहाँ पर कितना है देखो बारह है, बारह में से एक घटाएंगे और डी का मान यहाँ पर है हमारे पास तीन, ये रख देना है। ये हो जाएगा दो छा के बारह, छः, तीन दूनी छः प्लस बारह में से यदि एक घटाएंगे ये हो जाएगा ग्यारह और गुने तीन, ये हो जाएगा छः, छः प्लस ग्यारह तिहाई तैतीस बराबर छः प्लस तैतीस छः हो जाएगा उनचालीस। इसको जोड़ेंगे तो अब उनचालीस को यदि छः से गुना करें तो हमारा आंसर आ जाएगा, गुना कर लेते हैं उनचालीस छः, नौ छः के चौवन का चार हासिल पाँच, छत्री का अठारह, अठारह पाँच तेईस का तीन हासिल दो। तो कुल पेड़ जो लगा रहा है यहाँ पर दो सौ चौंतीस, यानी कक्षा एक से लेकर बारह तक का जो विद्यार्थी है वह कुल पेड़ तीनों, अगर कक्षा एक का जो है तीनों अनुभाग एक एक पेड़ लगाए, कक्षा दो का जो है कुल अनु, तीनों अनुभाग दो दो पेड़ लगाए, कक्षा तीन का जो तीन अनुभाग है वो तीन तीन पेड़ लगाए, तो कुल पेड़, कुल पेड़ जो है बारहवीं कक्षा तक कितना लग जाता है, कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों के द्वारा लगाए गए पेड़ों की संख्या दो सौ चौंतीस हो जाता है।